तीजे लेक्चर विच तो हाड़ा स्वागत है जित्थे अठमे हफते विच असी उस एक्वेशन नूँ देख रहे हैं जो साउंड वेवस्दी प्रोपेगेशन नूँ गवर्न कर दी है अते असी साउंड दी स्पीड दी पचान करंदेवी योग सी असी एवी समझदेहां कि साउंड वेव लोंगिट्यूडिनल वेव दा एक रूप है इसलेई मैं एथे इस सलाइड विच लोंगिट्यूडिनल वेवस्दी नूँ सिरफ तो हानू दुबारा याद कराऊन ली दिखाया है कि एहो वेवस हन जिथे डिस्प्लेसमेंट अते प्रोपेगेशन दी दिशा एकको है जा होर सही टंग नाल केहा जावेता एह एक दुझे दे पैरलल हुन दे हन जो ट्रांसवरस वेवस दे उलट है जिथे प्रोपेगेशन दी दिशा अते जिस दिशा विच इंडिविजोल उसी लेशना हुंदियाँ हान, ओ एक दूजे दे परपैंडीक्यूलर हुंदियाँ हान, तुसी साउंड वेवस नूं हवा दे एक पारसल वांग, समझो हवा दे एक पारसल वर्गा कुझ, जो disturb हो जान्दा है हवा दे अगले पार्सल नू डिस्टर्ब करदा है अते इसे तरह चल्लदा रहन्दा है तुसी इत्वे एक disturbance पैदा करो मैं इत्वे हवा विच आपना हाथ कुम्मा के अजेहा कर सकदा हाँ अते एह disturbance नू अगले पार्सल तक पहुंचाऊन जा रहा है अते अगले पार्सल तक अते इसे तरह चल्लदा रहन्दा है इस तरह एक्वेशन जो वेव दे प्रोपेगेशन नू नियंतिर्थ कर दी है वो दित्ती गई है इत्थे वेट दिखाया गया है अते इटी टी एडिस्पलेस्मेंट है मान लओ के तोहाड़े हवादे पार्सल दी डिस्पलेस्मेंट दोहाँ पोजीशन दा एक फंक्षन है अते टाइम भी बलक मोडूलसस है अते रो मीडियम दी डेंसिटी है अते इस तो तुसी तुरंत विलोसिटी लई फेज विलोसिटी लई एकस्प्रेशन लिख सकदे हो जो है सक्वेर रूट भी डिवाइडेड बाए रो अते साउंड वेवस दे केस लई आइडियल गैस एक वेशना ते वापस जाओ अते तुसी बलक मोडूलसस नू रिपलेस कर सकदे हो अते आन्त विच प्रेशर दे टर्म स्विच एक एकस्प्रेशन लिख सकदे हो इसलेई साउंड दी सपीड सक्वेर रूट गामा मल्टीपल आई बाए पी डिवाइडेड बाए रो इस सब नू इकठा करन लई साढ़े कोल इटी टी ए है जो टाइम दे एक फंक्शन वजों डिस्प्लेस्मेंट है अते एह वेव एकवेशन दे इस सल्यूशन द्वारा दित्ता गया है अते याद रखो कि इटी टी ए अते एकसेस प्रेशर पी ए ग्रेडियन्ट डौ वाई बाई डौ एकस द्वारा रिलेटिड हान ते बराबर नहीं हुन्दा है, पर, एक्सेस प्रेशर जीरो दे बराबर हुन्दा है, क्योंकि औपन दे प्रेशर नू वाईू मंडल दे प्रेशर दे नाल continuous होना चाहिदा है, जो तो हडी cylindrical बोड़ी दे बिल्कुल बाँर प्या हुन्दा है, इसलिए इहना boundary condition आन दे नाल, असी अ जही body विच, standing mode दी, progression जा systematic off देख्या, अते कोई वी velocity नू, position अते time दे function वजों देख सकदा है, फिर इत्थे acceleration वी है, जो position अते time दा function है, अते एथों तक के density वी बदल दी है, एस सारिया quantities position अते time दे एक function दे रूप विच वेरी कर दिया हान, अते एना विचों हर एक quantity दे नाल संबंदे ते एक amplitude हुंदा है, असी होना सब तो पुराने पाठा विचों इकते वापस जान दे हाँ, जो असी सिखे sun के energy amplitude दे square दे अनुपाती है, इसलिए जेकर तुसी इसनु त्यान विच रख दे होता तो हाननु ए एहसास होवेगा के intensity इहना amplitude दे square दे, अनुपाती होनी चाहिदी है sound दी intensity किसे भी wave forum लई एक, average power है जो space दे किसे भी, region राही, प्रती unit, area विच transmit हुंदी है, जेकर मैं एक तरह सिद्धे तौरते इस दी व्याख्या करा, मैं कहांगा कि intensity सिरफ, average power, प्रती unit, area है हुंद इस परिबाशा तो मैं, लिख सकदा हां के आई है, average P divided by A नाल पाग कीता जावे, अते जिसनु, मैं कहांगा कि प्रती unit area विच, transfer, कीती average energy अते प्रती unit, area विच transfer कीती गई, average cool energy, तुसी बेशक के इसनु, दो, हिस्यां विच वांड सकदे हो, एक को energy है, जो kinetic, energy तरम तो आउंदी है, अते दूजी जो potential energy तरम तो आउंदी है, ता मैं इसनु इस वजों लिख सकदा हा, average, kinetic energy प्रती unit area पलस average potential, energy, प्रती unit, area इसलेई जेकर तो हानु, अब्बे आसी आद है, जो असी, कुझ समा पहला कीता सी अते असी देख्या के, किन्नी energy transfer कीती जा रही है, ता आसी केहा के, वेव फोरम विच तुसी वेव दे एक छोटे हिस्से ते विचार करदे हो, पहला दी दलील विच असी स्ट्रिंग, नू देख रहे सी अते असी चाउंदे सी, अते असी ए जानना, चाउंदे सी के एक स्ट्रिंग रही प्रोपेगेट, करन वाले वेव फोरम द्वारा, किन्नी उर्जा, transfer कीती जान्दी है ता, उस थिती विच असी केहा के, असी स्ट्रिंग दे एक छोटे हिस्से, ते विचार करांगे, तुसी कहे, सकदे हो कि स्ट्रिंग दे, सेगमेंट दी, लंबाई डेल्टा एकस, है अते जे कर तुसी अपनी निगा स्ट्रिंग दे, इस छोटे सेगमेनट ँपर अते हिठा उसी लेट करन तो इलावा होर कुछ नहीं कर रहा है, इसली एस सिरफ सिंपल हार्मोनिक उसीलेशना नूल लागू कर रहा है अते ऐसी जान दे हां कि सिंपल हार्मोनिक उसीलेटर दी एनरजी उस तो है जिस्दा असी कई हफ्ते पहला अध्यायन कीता सी इसली सानू सिरफ उस एनरजी लई एक्स्प्रेशन विच पाउन अते नतीजे दी गणना करन दी लोड है आउहून असी इस दा अनुवाद कार दे हा साड़े केस लई तकनीक ता साड़े कोल गैस दा एक पार्शल छोटा पार्सल हो सकदा है अते मैं उस पार्सल दी होर भी छोटी स्ट्रिप ते विचार करन जा रहा हां जिसनू मैं एह तरम दस दे होए कहांगा कि छोटी स्ट्रिप दी लंबाई डेल्टा एकस है असी डेल्टा एकस दी लंबाई दी इस छोटी स्ट्रिप दी मोशन ते विचार करांगे क्योंकि मैं काइनेटिक एनरजी दी गन्ना करना चाहूंदा हां मैंनू सिद्धा दसन द्यों कि y डाट जो डो y by डो टी है उसनू इस रूप विच लिखिया जा सक्दा है इस दा मतलब ए है कि मैं पोजीशन अते टाइम दे फंक्षन दे तौर ते डिस्पलेस्मेंट लई पहला ही कुछ फारम चुनया है अते एक कोस फंक्षन होवेगा ता वाई डाट मैंनू एक साइन फंक्षन दे वेगा पर नतीजे इस गालते निर्बर नहीं कर दे हनके मैं अपना शुरुआती सल्यूशन चुनदा हाँ एक कोस जां साइन फंक्षन इसलेई मैंनू कोई एक चोन करनी पवेगी अते गणनावान दे नाल अग्गे वदना होवेगा ता जो एक सार होवे अते क्योंकि मैंनू सिरफ डो वाई बाई डोट एम दी लोड है असी सिद्धे तोर ते ए दस्ते हां के वाई डाट दी ए फोरम है हुन मैं मीन काइनेटिक एनरजी दी गणना करना चाहूंदा हां मेरा मतलब है के इस दा एक जां कई वेवलेंद तो एवरेज कीता गया है वाई डाट स्कुएर दा एवरेज मैंनू हेठा दिता रिलेशन देवेगा इसलए मैं जो कीता है ओहे है के एक छोटी स्ट्रिप डेल्टा एकस ते वाई डाट स्कुएर लई एकस्प्रेशन लिखी है ता एन वेवलेंद दी संख्या है जो मैं इहना छोटीयां स्ट्रिप नू जोड रहा हां अते फिर कुल लेंथ नाल पाग करदा हां जो के एन गुना लेंबडा है ता लेंबडा इथे एक वेवलेंद है इसलई इस इंटीगरल नू करदे समय सानू ए ते आन विच रखन दी लोड है कि असी कुल लिंक ते इंटीग्रेट कर रहे हां जो के एन टाइमस लेंबडा दे बराबर है अते टी एन टाइमस टाइम पीरियाड होवेगा आते बेशक टाइम पीरियाड खुद लेंबडा बाय सी दित्ता जावेगा जिते सी फेज विलोसिटी जाँ वेव दी विलोसिटी है इसलई इस केस विच ए साउंड दी सपीड है इसलई एह ओ नतीजा है जो मैं इसनू इंटीगरेट करके प्रापत करदा हां इंटीगरल आपने आप विच करना बहुत आउखा नहीं है ए ये साइन स्कुएर थीटा डी थीटा के समदा इंटीगरल है मैं काइनेटिक एनरजी लई एवरेज वैल्यू लिख सक्दा हां ओ मात्रा जो मेरे कोल लेफट हैंड साइड ते है उसनू वदेरे सही टांगनाल काइनेटिक एनरजी डेंसिटी के हा जान्दा है इसलई अगला हिस्सा ए है कि मैं एवरेज पोटेंशियल एनरजी डेंसिटी दी गणना करना चाहुंदा हाता पोटेंशियल एनरजी साउंड वेव विच एडियाबेटिक बदलावा दोरान गैस देख फिक्सड़ मास ते कीता गया काम है ताकि इस क्वांटिटी नू लिख्या जा सक्दा है माइनस इंटीगरल ओवर पी डीवी इसलई पी डीवी बेशक गैस द्वारा कीते गए काम लई एकस्प्रेशन है अते नेगेटिव साइन जो तुसी इत्वे देख दे हो तो हानू दस्ता है कि जेकर प्रेशर वद्दा है ता वॉल्यूम कटदा है जा वॉल्यूम वद्दा है प्रेशर कटदा है इसलई प्रेशर अते वॉल्यूम विचकार इन्वर्स रिलेशन हुन्दा है इसलई नेगेटिव साइन मूल रूप विच इस किसम दे इन्वर्स रिलेशन नू दरसौन्दा है इसलिए पामे असी एक एडियाबेटिक प्रोसेस द्वारा किते गए काम नू देखके एवरेज पोटेंशियल एनरजी दी गणना कर सकते हाँ जो इस इंटीगरल प्रेशर द्वारा दिता गया है जो वॉल्यूम ते इंटीगरेट किता गया है एक लंबा होल है इसलिए इस दी बजाए उस चीज़ दी वर्तों करना वदेरे आसान है जो असी उदों सिखी सी जदों असी सिंपल हार्मोनिक उसीलेटर नू वेख रहे सी इसलिए उथे एक नतीजा ए निकलिया सी के एवरेज काइनेटिक एनरजी अते एवरेज पोटेंशियल एनरजी एक दुजे दे बिल्कुल बराबर सन जित्थे दोंए काइनेटिक अते पोटेंशियल एनरजी स्दोंए एक साइकल ते average हुंदिया हैंता जेकर असी इसताथ दी वर्तों कर दे हां के एक cycle विच average potential energy एक चकर विच average kinetic energy दे बराबर है काइनेटिक energy लई नतीजे दी पहला ही गणना कर चुक के हां अते सानु सिरफ उसे नतीजे नू मोड दर्शाून दी लोड है कि Average Potential Energy उस दे बराबर है जिस दी असी पहला ही गन्ना की ती सी, इसलेई Average Potential Energy दी मुड गन्ना करन दी बजाए इस नतीजे दी वर्तों करांगे आते Average, Energy, Density दी गन्ना करन लेई अग्गे वदांगे ता दो में बराबर हान इक बाय चार टाइमस, रो इनटू, वाई मैकस, डार्ट सक्वेर, अते A Expression आपने आप Displacement दे, Amplitude दे टर्म स्विच भी लिख्या जा सक्दा है जिसके स्विच, A सब बस एक बाय चार इनटू रो, इनटू ओमेगा स्क्वेर इनटू वाई मैकस सक्वेर बन जावेगा, क्योंकि काइनेटिक अते, Potential Energies बिलकुल बराबर हान कुल, Energy, ओना विचों किसे भी एक दा दो गुणा है इसलिए मैं इसनू दो टाइमस एवरेज, काइनेटिक एनरजी मन दा हाँ इसलिए, कुल, Energy, Density, दो गुणा एक बाय चार, रो ओमेगा स्क्वेर, वाई मैकस स्क्वेर, दे बराबर है अते, A इक बटा दो, रो ओमेगा स्क्वेर, वाई मैकस, स्क्वेर दे बराबर है इसलिए, एक कुल, Energy, Density लेई साधी एक्स्प्रेशन है इसलिए, अंत्विच, Intensity ट्रांसफर कीती गई, कुल, Energy, Density होवेगी, जो होवेगी कुल, Energy, Divided by Volume अते, A है, Energy, Density, Multiply by, Phase, Velocity अते, A Quantity तो हानू याद दिवाउन देओ, कि, Energy, Density है 80, इथे पहला ही Average, कुल, Energy, Density दी गणना कीती है इसलिए, मैनू सिरफ इथे सबस्टिट्यूट करन दी लोड है, ता मेरे कॉल है 1 बटा 2 रो, Omega सक्वेर, Y Mac सक्वेर, Multiply by, C, जो Phase, Velocity है A मैनू, Intensity लई एक, Expression दिन्दा है फून आओ, इहना जानकारियानू इकठा करिये ता पहला A है, कि Sound, The Intensity, Density दे सिद्धे अनुपातक है, सपश्चट तोरते मैनू दस्ता है कि Medium जिनना Dance है Sound V उन्नी ही Intense है, जां वेव ज्यादा Intense है दूजा Intensity Frequency दे सक्वेर दे अनुपाती है इसलिए यह हो सक्दा है कि मैनू इहना दी वर्तों करन द्यों एंगूलर फिरीकुएंसी एंगूलर फिरीकुएंसी दे अनुपाती है इसलिए वदेरी फिरीकुएंसी दा अरत वदेरी Intensity है अते इसे तरह Intensity वी सपीड दे अनुपाती है वेव दी सपीड ज्यादा है ता वेव तेज ट्रेवल कर दी है ता Intensity वी वद हुन्दी है एक्सप्रेशन है जो असी सपश्चत तौरते Intensity ले डराइव कीता है Displacement Amplitude दे टर्मस विच है इसले इथे Displacement Amplitude वाई मैं कस है जिमें कि मैं केहा कि असी इसनू Velocity Amplitude जा Acceleration Amplitude जा उदारन ले Pressure Amplitude दे टर्मस विच डराइव कर सक दे हा जे कर तुसी समान Derivation नू देख दे हो अते Pressure Amplitude दे टर्मस विच एक Wave Forum ले Intensity Formula Deriv कर कर दे हो Assise Forum विच Expression परापत करांगे आम तौरते किसे भी Periodic Signal ले Intensity Level Bail The Unit Determus Which Mapea जान्दा है Intensity Level नू हेठा परिपाशित कीता गया है इसलई मैं इसनू एल कहांगा जो होवेगा Thus Multiply by Log I by I 0 ता I साड़े Wave Forum D Intensity है अते I 0 एक Reference Intensity है इसलई Intensity नू मापन दा ए तरीका ए कहन दे बराबर है कि मैं कुछ Reference Level डिसाइड कीते हन अते हर दुजी Intensity नू उस Reference Level दे सबंद विच मापया जावेगा अते क्योंके असी I नू I 0 नाल डिवाइड कर रहे हां यूनिटां कैंसल हो जान गियां अते जो Level असी प्रापत कर दे हाँ हो एक Dimensional S नंबर होवेगा जिस तरह Intensity Level नू परिपाशित कीता जानदा है बेल एक बहुत वड़ी यूनिट है इसलेई आम तोर ते एह Formula DB जान Decibal दियां यूनिट विच मापदा है इसलेई सपष्चट तौर ते एक बेल नू बंदिया गया है इसनू को 10 छोटियां यूनिट विच बंदिया गया है इसलेई पारंप्रिक तौरते रेफरेंस, इंटेंसिटी, नू मनुखा लेथ रेशोलिड साउंड इंटेंसिटी वजोलेआ, जान्दा है ता सब तो, काटे इंटेंसिटी कहडी है जो एक मनुख लेई सुनन योग है, अते अजेही साउंड दी इंटेंसिटी अजेहे मेगनिट्यूड दी है, जो 10 पावर माइनस 12 वाट प्रती, मीटर सक्वेर दे आडर दी है, इसलेई इस दे संबंद विच, असी किसे होर, साउंड दी तुलना कर सक्दे हां, अते इस दा अरत बनदा है, क्योंकि कोई वी इंटेंसिटी जो इस, तो कट है, ओ चीज नहीं है, जो इनसान सुन सक्देहन, अते आम तौरते, मनुखी सुननियोग रेंज इक के इंटेंसिटी तो रेंज कर दी है, जो 10 पावर माइनस 12 वाट प्रती मीटर सक्वेर तो इक वाट प्रती मीटर सक्वेर तक है, इनना सपश्चट है, कि पूरी सुननियोग रेंज बहुत वड़ी है फुल सुननियोग रेंज नू प्रापत करन लई मैनू सिरफ आई नू एक वाट प्रती मीटर सक्वेर अते आई सिफर नू 10 पावर माइनस 12 वाट प्रती मीटर सक्वेर दे बराबर सेट करन दी लोड है जिस केस विच एल होवेगा 10 गुणा, लॉग बेस दासिक डिवाइडेड बाई 10 पावर माइनस 12 अते एह 10 गुणा लॉग बेस 10 ओफ 10 पावर 12 जो मैनू देवेगा 10 गुणा 12 जोके 100 वी ह दे बराबर है इसलिए हेटली लिमिट दे विचकार जोके 10 पावर माइनस 12 है उपरली लिमिट तक रेंज है 100 वी डैसिबल जां 12 बिल है ता जो असी जान देहां के आम मापान तो साउंड इंटेंसिटी इक शांत जगा विच हुंदी है एक शांत का अरजा इत्वों तक के एक शांत दफ्तर भी हो सकदा है जिथे ज्यादा बारी शोर नहीं है अजहे सारे मामलें विच इंटेंसिटी लगपक 10 पावर माइनस 8 वाट प्रती मीटर स्कुएर है मैं डैसी बलाँ दे टर्मस विच एह पता लगाऊना चाहुंदा हां कि सांड लेवल की है अते इस इंटेंसिटी दे दित्ते जानते मैं एवी पता लगा सकदा हां कि हवा दे पार्सलां दे डिस्पलेस्मेंट दा एम्पलीट्यूड की होवेगा जो इस सकीम दी सांड इंटेंसिटी नू जनम दिन्दा है उस उदेश लेई सानू ओ रिलेशन दी लोड है जो असी हुने डराइव कीता है असी कहा के इंटेंसिटी बराबर है एक बटा दोरो ओमेगा सक्वेर वाई मैक स्क्वेर गुणा सी अते ए जानकारी प्रापत करन लेई मैनू कुछ चीजां दी जरूरत है एक खावादी डेंसिटी है जो लगपग एक दश्मलव दो किलोगराम प्रती मीटर क्यूब है अते मैनू एंगुलर फिरीको एंसी दी वी लोड है जो साढ़ी आम बोली दी फिरीको एंसी दा दो पाई गुणा है इसलेई जदो कुछ लोग बोल रहे हुंदे हान आम तौरते शामल फिरीको एंसी लगपग एक सो तो दो सो हर्टस दे आडर दिया हुंदिया हान इसलेई मैं संख्यानू लगपग एक सो हर्टस लेंदा हाँ आते सी बेशक साउंड दी स्पीड लगपग तिन सो बत्ती मीटर प्रती सेकिंड है हुण मेरे कोलो सारी जानकारी है मैं रो जान दा हा मैं ओमेगा जान दा हांसी नू जान दा हा अते मैं किसे शांत कमरेजा इस वरगे दफ्तर विच मापी गई इंटेंसिटी नू जान दा हां अते इस तो मैं वाई मैकस पता लगा सकदा हां एक सदारन अब्यास है तुसी संख्यावानू पुट कर सकदे हो अते तुसी ए महसूस करोगे कि तुसी वाई मैकस प्रापत करोगे इसलेई आम, सथितियां, विच्च हवा दे पार्सलांदा डिस्प्लेस्मेंट मोलिक्यूलर डायामेटर दे कुझ एक सोजा, एक हजार गुना तो वद नहीं हुन्दा अते ए दित्ता गया है कि एक शांद दफ्तर जां एक कमरे विच इंटेंसिटी है चलो गणना करिये कि साउंड लेवल की है जिसलेई मैनू ए, फार्मूला पता होना चाहिदा है, लॉग बेस दस अते जो, इंटेंसिटी, मेरे मन विच है, ओ है दस पावर माइनस अठ डिवाइडेड बाए, दस पावर माइनस, बारा, डी बी, एह दस होवेगा अते बेशक ए है, लॉग बेस दस, दस पावर माइनस, दस पावर पलस चार अते एह लगपग, जाली, डैसिबल, है इसलेई अजेही जगा जिते बहुत ज्यादा, बारी शोर ना होवे, सिरफ कुछ लोग ही एक दुजे नाल गाल कर देहन, तुसी शांत कर, जान दफतर विच चाली तो, पंजा, डैसिबल, दे विचकार, साउंड, लैवल होन दी उमीद कर सकदे हो, स्टेडियम, विच जिस तरह द शोर तुसी स्टेडियम विच परापत कार दे हो, लगपाग, 90 तो, 100, डैसिबल, दे आडर, दा होवेगा जो लगपाग, 10 पावर माइनस तिन तो, 10 पावर माइनस, 2, वाट प्रती मीटर सकुएर दी इंटेंसिटी दे, लैवल नाल संबंदित है, हुन जदो साढ़े कोल शांत कार जां दफ्तर विच इंटेंसिटी दे लैवल लई, कोई नंबर है अते, इथे सिर्फ मैं ही बोल रहा हां, इसलिए मैं तुरंत जांच कार सकदा हां कि ए सही है, जा नहीं, उदारन वजो मैं अंड्रोइड एब, खोलिया है जो सिद्धे तौरते तो हडे साढ़ दे लैवल, नू मापदा है अते दस्ता है उदारन लई इस तरह दी जगा विच, इस नू मापदा आ गया है अते एवरेज लगपग, उनिन जा, डैसिबल है, ता तुसी देख सकदे हो कि संख्या चाली अते पंजाह दे व ड्यूल विच, असी साउंड वेवसनाल संबंदित, कुछ प्रोबलमस करांगे आते ओ सब कुछ, जो असी इस हफ्ते विच, सिख्या है